हमारा आज का विषय है गर्भपात के साथ और गर्भपात के बाद परिवार नियोजन के साधनों का इस्तेमाल। कुछ लोग गर्भपात को परिवार नियोजन का एक साधन समझते हैं, लेकिन गर्भपात परिवार नियोजन का साधन कभी नहीं हो सकता, क्योंकि गर्भपात से महिला के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। एक महिला को बार बार गर्भपात से छुटकारा लेने के लिए परिवार नियोजन के साधनों का इस्तेमाल करना चाहिए। आज के समय में परिवार नियोजन के कई साधन उपलब्ध हैं, जिसमें पुरुष और महिलाएं बराबर रूप से भागीदार हो सकती हैं। परिवार नियोजन के साधनों में पुरुषों के लिए जैसे कि कंडोम और पुरुष नसबंदी उपलब्ध है और इसी तरह से महिलाओं के लिए गोलियां, इंजेक्शन्स, कॉपर टी और अगर परिवार पूरा है तो महिला नसबंदी प्रचलित है। गर्भपात के बाद तुरंत बाद ही क्योंकि प्रजनन क्षमता किसी भी स्त्री स्त्री की वापस आ जाती है, इसलिए उसको परिवार नियोजन का साधन तुरंत इस्तेमाल करना चाहिए। परिवार नियोजन के साधन जो कि बच्चों की दूरी बनाए रखने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि कंडोम, गोलियां, इंजेक्शन या कॉपर टी, उसको जैसे ही बच्चा चाहते हैं बंद करने के बाद प्रजनन क्षमता वापस आ जाती है। स्त्री को बार बार गर्भपात कराने से कई तरह के बुरे प्रभाव उसके शरीर पर आते हैं, जैसे कि संक्रमण, खून की कमी होना और कई बार तो गर्भपात कराने के बाद नलों में सूजन आने की वजह से उसकी बच्चे पैदा करने की क्षमता तक खत्म हो सकती है। कोई भी महिला यदि बार बार गर्भपात करा रही है और उसका परिवार पूरा है तो उसे गर्भपात के तुरंत बाद महिला नसबंदी को अपनाना चाहिए और यदि उसको बच्चे करने हैं तो उसको गर्भपात के साथ ही कंडोम, गोलियां, इंजेक्शन या कॉपर टी का इस्तेमाल तुरंत करना चाहिए। गर्भपात के साथ साथ ही कॉपर टी का इस्तेमाल किया जा सकता है। बार बार गर्भपात की स्थिति उन्हीं स्त्रियों के साथ आती है जिनकी प्राथमिकता स्वास्थ्य के प्रति नहीं है, इसलिए हम ये मानते हैं कि गर्भपात के साथ ही कॉपर टी का इस्तेमाल कर लेना चाहिए, जिससे घर जाने पर अपनी व्यस्तता या अस्पताल में आने की असुविधा होने के कारण वो प्राथमिकता न बदले और उससे वो स्त्री तीन साल से लेकर पाँच साल तक सुरक्षित रह सके। गर्भपात करने के बाद कॉपर टी का इस्तेमाल करने के लिए समय की या किसी भी परेशानी की कोई गुंजाइश नहीं है। गर्भपात के तुरंत बाद कॉपर टी लगा दी जाती है, जिसमें महिला को ना तो दर्द होता है ना ही उसका समय खराब होता है, इसलिए उसका इस्तेमाल आराम से किया जा सकता है। गर्भपात के साथ कोई भी स्त्री यदि नसबंदी कराती है तो उसको किसी भी प्रकार की अतिरिक्त परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है।
क्योंकि जो समय गर्भपात में लगता है उसी के साथ नसबंदी होने से उसके समय और पैसे दोनों की बचत होती है। ये बिल्कुल गलत धारणा है। कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि गर्भपात के साथ नसबंदी कराने से उनको शारीरिक कमज़ोरी हो जाएगी और वो काफ़ी समय तक काम नहीं कर पाएंगी, लेकिन सच्चाई है कि गर्भपात के साथ नसबंदी कराने से आपका जो समय है वो कम हो जाता है। सात या दस दिन बाद आप वापस पूर्णतया स्वस्थ रूप से सब कुछ कर सकते हैं। कुछ स्त्रियों और पुरुषों में यह गलत धारणा है कि नसबंदी कराने के बाद उनकी यौन इच्छा में कमी आ जाती है, जो कि पूर्णतया गलत है। बल्कि ऐसा मानना है कि क्योंकि उनका परिवार नियोजित हो चुका है और उनमें गर्भ धारण करने की समस्या का समाधान हो चुका है तो उनका यौन इच्छा में थोड़ी बढ़ोतरी हो जाती है। हमारी कुछ महिलाओं में यह भी धारणा है कि गर्भपात के बाद यदि वो कॉपर टी का इस्तेमाल करती हैं या नसबंदी करवाती हैं तो सूजन आ जाती है या अत्यधिक गैस बनने लगती है, जो बिल्कुल गलत है। कॉपर टी के साथ जो सूजन की शिकायत महिलाएं बताती हैं वो किसी भी संक्रमण या साफ सफाई कम रखने की वजह से हो सकती है, कॉपर टी की वजह से नहीं। और नसबंदी के बाद जो अत्यधिक गैस बनने की शिकायत आती है वो खान पान की कमी के कारण आती है, नसबंदी की वजह से नहीं।